कि एक संब्यक बहुत संबेलन के अंदर पूरे भारत के कौने कौने से आये हुए सभी सोता गान यहां मौजूद हैं अभी कुछी देर के अंदर यहां प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा और गीतो भरी शाम बाबा साहब के नाम बाबा साहब कौन है आई हम जान का ही लेते हमारे बीच के अंदर इड़ागेट सेवा की से और गाजयवाद से चल कर यहां आए और इतना यह नहीं इन्होंने मैन जो गाजयवाद के स्टैंड है वहां बहुत बहुत बिहार का निर्मान किया और निर्मान ही नहीं बहुत बड़े आर्सी से काम करने कुछ दिन पहले वो दोगा प्रोग्राम किया था सर ये जो आज गी तो भरी साम बावा साहब के नाम जो दिया है ये बावा साहब का नाम ऐसा क्यों दिया है बावा साहब ने ऐसा क्या काम कर दिया जो बावा साहब को आज यहां सब जान रहे हैं बावा साब का नाम पूरी दुनिया का एक अनोखा नाम है इस बावा साब ने जितना भी गरीब तब का सोशी तब का जितना भी आदिवासी वर्ल्ड में 80% आदिवासी व्यक्ति हैं जिनके बारे में बावा साब नहीं सोचा है कुछ लोगों ने और उने भी जो विदेशी लोग हैं उनोंने भी अपने विचार रखे हैं लेकिन जो आज हम देखते हैं भारत में जो जान फूकी है वो बावा साब नहीं सोशीतों के अंदर जान फूकी है जैसा हम ये देखते हैं, बावा साथम ने कई आने की प्रोग्राम दिये हैं, शिक्षा का भी प्रोग्राम दिया है, संख्षन का भी प्रोग्राम दिया है, सबसे महत्पूर्ण जो है, शिक्षा हमारे लिए आने की साबित हुई है, जिससे आज हम इस काबिल हुए हैं, कि आ चाहिए लोगों जिन से आनिके हमें आस जगी है और यीज देखें। भूस होगा मैं हम सूचते थे कि हमारे बाध में क्या होगा याँ आज यूज वर्ग थगा आपने हात् Oh still a day of the presentation आज पूरे भारत में ने की चमका दिया है उस जिसमें हमारे सांतिस रूबाद ने भी यहां पर भूमी का दिली में भूमी का निवाई है यही ने इन्होंने तो भूमी में भी निवाई है और दिसरे देसों में जो साहित ही इन्होंने दिया है यह एक बहुत महत्पूर्ण चीज साहित का जो पूरी दुनिया में बहुत बड़ा महत होता है बावा साहित के लिए लाखों किताबें यानि की देखी हैं लाखों किताबें पड़ी हैं जो आज तक किसी भी व्यक्ति ने इन किताबों का अधियन नहीं किया जो बावा साहित ने किया हम तीस साल बावा साब ने सोसितों का आधियन किया और उसका निचोड हमें दिया है वो आज तक किसी ने नहीं दिया है हम यह सोचते हैं कितने ही आनि कि सरकारे आई कितने ही आनि कि विदहन सबाय बनी हैं लेकि उनका अनुसरन करते हुए हमें बड़ा गर्व होता है सर अभी बाबा साब ने एक मंच पे बोला था कि ऐसे आडम मर करने से अच्छा है कि मेरा जो लिखा हुआ इस्तिहास है उसे पड़ो बावा साब ने हर छेतर में हमको आने के दिया है जैसे समता सेने के दल बावा साब ने दिया बारत्यबाद मसभा बावा साब ने दिया और तीसरा संग्ठन हमें दिया तो इस तरह से हमें बावा साब ने कोई आनी छेतर छोड़ा नहीं है जिसे कि हमें उन्होंने आगानी किया हो और उन्होंने जैसे आपने आनी कि हमें बताया कि बाबा साब ने ऐसा क्या किया है बाबा साब ने ही सब कुछ हमें दिया है नहीं तो हम पड़े रहते सड़ जाते और सड़े पड़े रहते जो बाबा साब ना होते तो इस तरह की बाते हमें आने के मिलती हैं, तो हमें बड़ा बावा साब का नाम लेते हुए बड़ा गरव होता है, मन में बड़ी उमंग होती है, मन में बड़ी उमंग के साथ में हम यह कह सकते हैं, कि बावा साब जैसा व्यक्ति आज के धर्ती पर होता, आज भारत में होता तो भारत का नाम लेते हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये हिंदुस्तानियों का देश है, देखिए ये सुप्रिम कोट के ओर्डर है, इसमें लिखा आई ये आदिवासियों का ही यानि की देश है, आदिवासी ही इसके मूलनिवासी है, आदिवासी ही यहां के नागरिक है मैं इनके परतिलिबी आपको देता हूं तो ऐसा यानि की दूसरे लोग भरम में ढाल रहे हैं आड arm haveur के ऊपर बावास Śाह ने बहुत लिखा है अगर art number की ही विरोद ना करते तो यह धर्भाम का परिवर्धतन ना करते आज हम कहते हैegen हां कि ग्रामन, राजपूत, वैस, तीन ही वर गयाने की बहुत धर्म को अपनाते थे, धाई हजार साल इन्होंने ही बहुत धर्म को रखा, अपने हातों में रखा, आज हम याने की बहुत धर्म को अपना रहे हैं, तो ये लोग कहते हैं धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन नहीं यह संस्कृति का आयानी कि हमें मिलान हो रहा है संस्कृति का हमको पकड हो रही है संस्कृति को हम जान रहे हैं इसलिए हम उनकी तरह नोड़े हैं कि